दोस्तों, अगर आप भी अपने सफ़ेद बालों को जड़ से काला बनाना चाहते हैं, सिल्की बनाना चाहते हैं, शाइनी बनाना चाहते हैं और आप अपने बालों को लंबा घना करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना। ये बहुत बेहतरीन नुस्खा मैं आपको बताने जा रही हूँ, देसी नुस्खा है। इस नुस्खे को अगर आपने यूज किया तो आपके बालों से जुड़ी, यानी कि बाल काले तो होंगे ही होंगे, साथ ही साथ बालों से जुड़ी कोई भी समस्या है वो समाप्त हो जाएगी। आपने हमेशा देखा होगा बाल हमेशा जड़ से ही सफ़ेद होते हैं, थोड़े बहुत यानी कि दो चार बाल छः बाल इस तरीके से सफ़ेद होने लगते हैं। नई उम्र के बच्चों तक के बाल सफ़ेद होने लगते हैं, ठीक है ना। तो आप कुछ ना करें, बस इस नुस्खे को यूज करिए, आपके बालों की हर एक समस्या खत्म होगी, साथ ही साथ आपके बाल बिल्कुल काले घने लंबे सिल्की शाइनी हो जाएंगे। तो चलिए, आपको क्या करना है, आपको लेना है नीम की पत्तियों को, और नीम की पत्तियों को मैंने पहले से ही पानी से साफ कर लिया था, तो आप भी पानी से साफ कर लें। नीम की पत्तियों को लेकर के आप इसका पेस्ट बना लें बारीक सा। तो यहाँ पे मैंने नीम की पत्तियों का पेस्ट बनाने के लिए दो चम्मच इसमें पानी डाल दिया है और इसका पेस्ट बना दिया है। आप चाहें तो मिक्सी के जार में डाल करके इसका पेस्ट बना सकते हैं। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक लेंगे कढ़ाई, यानी कि कोई सा बर्तन ले लेंगे और इसमें हम करीबन एक कप डाल देंगे तेल। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाला है, आप चाहें तो इसकी जगह पर नारियल का तेल ले सकते हैं, आप ऑलिव ऑयल ले सकते हैं, तो आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं इनमें से, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है। अब इसके बाद में इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच भर करके इसमें चाय की पत्ती, और इसके बाद में हम इसमें डालेंगे नीम का पेस्ट। नीम का पेस्ट हम क्यों डाल रहे हैं और चाय की पत्ती क्यों डाल रहे हैं? चाय की पत्ती में दोस्तों भरपूर मात्रा में कैफीन होता है, जिससे कि हमारे बाल काले होते हैं, सिल्की शाइनी होते हैं। और अब इसमें मैंने डाल दिया है मेथी दाना आधा छोटा चम्मच, और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे कलौंजी, ठीक है ना दोस्तों। ये जो कलौंजी होती है ये क्या करता है, आपके बाल अगर झड़ रही है तो बालों का झड़ना खत्म करता है, साथ ही साथ बालों को काला बनाता है, सिल्की बनाता है, शाइनी बनाता है, बालों को लंबा करता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ गए हैं, यानी कि गंजेपन की प्रॉब्लम हो रही है, तो गंजापन भी दूर करने की ताकत रखता है ये कलौंजी। और ये जो मैंने इसमें मेथी दाना यूज किया है, ये मेथी दाना क्या करता है, आपके बालों को घना बनाएगा, काला बनाएगा और लंबा बनाएगा, ठीक है ना। तो कहने का मतलब है ये नुस्खा बहुत बेहतरीन है। और ये जो मैंने इसमें नीम की पत्ती यूज की है दोस्तों, ये क्या करता है कि आपके बालों में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन होगा, यानी धूल मिट्टी की वजह से जो इन्फेक्शन हो जाता है, तो वो इन्फेक्शन ही ख़त्म कर देगा। जैसे कि बारिश का मौसम चल रहा है तो इस मौसम में हमेशा ऐसा होता है सीलन की वजह से हमारे सिर में कहीं छोटी छोटी फुंसियाँ हो जाती हैं, दाने पड़ जाते हैं, तो ये सब प्रॉब्लम ख़त्म करेगा। आपके बालों को झड़ना भी ख़त्म करेगा, आपके बालों को घना भी बनाएगा, काला भी बनाएगा और सिल्की शाइनी भी बनाएगा। कहने का मतलब है बालों से जुड़ी हर एक समस्या को ये नुस्खा ख़त्म करेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको धीमी आंच पर पकाएंगे। हमें तेज़ आंच पर बिल्कुल नहीं पकाना है और इसको हमें जलने नहीं देना है, बस इसे हमें बिल्कुल हल्का सा पकाना है, ना तो इसे हमें काला करना है और ना ही हमें इसे ब्राउन करना है। अब आप देख सकते हैं मैंने इतना ही पकाया है इसे मात्र करीबन दो मिनट के लिए, बिल्कुल मध्यम आंच पर।
अब इसे क्या करना है, आपको इसको छोड़ देना है रात भर के लिए, यानी कि 24 घंटे के लिए आप इसे को, यानी जो भी सामग्री इसमें पड़ी है इसको आप रात भर के लिए छोड़ दीजिए, यानी कि 24 घंटे के लिए छोड़ दीजिए। और 24 घंटे के बाद में आप क्या करेंगे, इस तेल को आपको छान लेना है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इसका कलर, ये देखिए इसमें ग्रीन ग्रीन इसमें कलर भी है और इसमें चाय की पत्ती का भी कलर आ चुका है और इसमें मेथी का अर्क आ चुका है और इसमें कलौंजी का भी अर्क आ चुका है। ठीक है ना दोस्तों, ये बहुत बेहतरीन मैंने आपको हेयर ऑयल बताया है। इस ऑयल को अगर आप यूज करेंगे तो दोस्तों एक तो आपके बालों को विटामिन मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा, जिससे कि आपके बालों की हर एक समस्या खत्म हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने इसे छान लिया है। अब आपको क्या करना है, इस ये जो बचा हुआ है इसको आप क्या करेंगे, इसका आप पेस्ट बना लीजिए, यानी कि पेस्ट मिक्सी जार में डालिए, पेस्ट बनाइए और दही में मिला करके आप इसको यूज कर सकते हैं अपने बालों में। एक बार का पैक आपका हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से आप हेयर ऑयल बना करके, यानी तेल बना करके किसी भी एक एयर टाइट शीशी में भर करके आप रख लीजिए और आप इस तेल को हफ्ते में दो बार ज़रूर अपने बालों में लगाएं। यानी कहने का मतलब जब आप अपने बालों को धुलने जाएं तो उससे पहले इस तेल से मसाज करें। तो आपको क्या करना है, इस तेल को लेना है, गुनगुना वगैरह कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही तेल को लेना है और ले करके आप अपने बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में अच्छे से इस तेल को लगाइए और लगा करके सर्कुलर मोशन में मसाज कर दीजिए। बस इतना सा आपको करना है और मसाज आपको लगातार पाँच मिनट के लिए करना है। और मसाज करने के बाद में आप अपने बालों को दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दीजिए। अगर आप रात भर के लिए छोड़ सकते हैं तो रात भर के लिए छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, रात भर भी लगा रहने दें। अगर आप नहीं रात भर लगा सकते हैं, नहीं टाइम है आपके पास में, तो आप करीबन तीन घंटे ज़रूर इसको लगाइएगा, जिससे कि आपके बालों को पोषक तत्व तो मिल सकें। ठीक है ना दोस्तों, ये क्या करेगा, आपके बालों को काला भी बनाएगा। जब इसमें जो प्रोटीन, जो पोषक तत्व हैं, ये सारे आपके बालों को जब मिलेगा ना, तो विटामिन मिलेगा ना, तो आपके बाल ऑटोमेटिक काले होंगे, घने होंगे, सिल्की शाइनी होंगे। और साथ ही साथ इस तेल में कैफीन भी है, जो कि बालों को काला बनाने में मदद करता है। तो आप इस तेल को हफ्ते में दो बार ज़रूर यूज करें। आप कुछ दिन तक लगातार यूज करिए इस नुस्खे को, इस हेयर ऑयल को, तो देखना दोस्तों आपके बालों का झड़ना खत्म, आपके दो मुंह बाल हैं तो वो भी आपके सही हो जाएंगे। आपके बाल रूखे सूखे बेजान से हैं तो बालों में जान आ जाएगी और आपके बालों से जुड़ी हर एक समस्या खत्म होकर के आपके बाल काले, लंबे, घने, सिल्की, शाइनी हो जाएंगे। और मैं आपको क्या बताऊं, आपके बालों की ग्रोथ इतनी तेज़ी से होगी कि आप खुद दंग रह जाओगे, यानी कि आपको अपने बाल कटवाने पड़ेंगे। कहने का मतलब क्योंकि एक हेयर ऑयल में सारी सामग्री है, सारी देसी चीज़ें हैं, जो कि आपके बालों को लंबा, घना, काला बनाने में बहुत बेहतरीन तरीके से काम करेगा। इस नुस्खे को जिनके बाल सफ़ेद भी नहीं है तो वो लोग भी इस नुस्खे को यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें और चैनल।